स्वास्थिमंत्री डॉक्टर कर्नल धनीराम शांडिल ने कहा है कि युवाओं को खेलों में अवश्य भाग लेना चाहिए खेलों से युवाओं का स्वारगिन विकास सुनिश्चित होता है इह बाद स्वास्थिमंत्री ने स्वास्थिमंत्री डॉक्टर कर्नल धनीराम शांडिल ने किया इस अवसर पर उन्होंने परेड की सलामिली और दीप प्रज्वलित कर इस प्रतियोगिता का शुभारम किया इस प्रतियोगिता में जिला सोलन की सोला आई टी आई के 350 के युवा खेल प्रतियोगिता में भाग ले रहे हैं स्वास्थेमंत्री डॉक्टर करनल धनीराम शांडिल ने बताया कि जिला और द्योगिक प्रशिक्षन संस्थान की यह खेल कूद प्रतियोगिता युवाओं की खेलों में रूची बढ़ाएगी उन्हें खा कि खेलों से युवाओं को बॉध्विक, मान्सिक वर शारीरिक विकाश होता है उन्हें इस तरह की खेल कूद प्रतियोगिताओं को करवाने का आग्रहस भी शिक्षन संस्थानों से किया है ताकि युवान नशे से दूर रह सकें, वो खेलों में अपनी रूची बढ़े. भी एक आदत, तभी छुटेगी जब इस फरकार की घटिवीदिया बढ़े हैं, मैं तब कहता हूं कि इस फरकार की घटिवीदियें, बहुत शीग्रात इचीवे हर इंसी चूट को होनी चाहिए, डिस्ट्रिक लेवल आई टे का प्रोग्राम है, मैं इसका बहुत अभिवाद करता हूं और चाहता हूं कि हमारे युवापीडी खेलें, कूदें, खेल-कूद से एक दूसरे के कौपरेट करने की भावना पड़ती है, अपने एम को अचीव करने की शक्ति दिड़ होती है और सबसे बड़ी बात आपस में काम करने की भावना पैदा होती है, खेल- हिमाचल प्लस न्यूस के लिए सोलन से जैस्मिन की रिपोर्ट